Hello students, welcome to AVVS classes powered by Sharma ji education. So NCERT series solution में ये chapter number 1 question number 2 का solution देखेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2 का स्टेटमेंट क्या है ये हम देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 2 जो कि आपसे पूछ रहा है, the electrostatic force on a small sphere of charge 0.4 microcoulomb due to another small sphere of charge minus 0.8 microcoulomb in air is 0.2 newton. तो टू पार्ट्स हैं इसके। First part is what is the distance between the two spheres and second part what is the force on the second sphere due to the first. तो इस क्वेश्चन में आ, हमारे पास देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, solution जब भी आपको करना हो तो solution करने से पहले उसके जो डायग्राम है उसको थोड़ा सा समझ के चलिएगा। तो ये हमारे पास एक चार्ज Q1 है और एक चार्ज हमारे पास Q2 ये है, तो इस पर हम नाम ले लेते हैं Q1 and this is Q2, ठीक है। डिस्टेंस सपोज ये R है, ये R distance पर है जो कि हमें फाइंड करनी है इसके फर्स्ट पार्ट में, एंड सेकेंड पार्ट में हमें फोर्स फाइंड करना है। ओके, तो Q1 and Q2, first यहाँ पे जो Q1 given है, गिवन है Q1 is equal to 0.4 microcoulomb, ये Q1 की वैल्यू गिवन है, ठीक है। एंड Q2 यहाँ पे जो गिवन है वो है minus zero point eight microcoulomb, right. तो 1 माइक्रोकुलम is equal to कितना होता है, तो यहाँ साइड में हम लिख कर चलते हैं, 1 माइक्रोकुलम is equal to, आप यहीं पे नोट कर सकते हैं, 1 माइक्रोकुलम is equal to होता है ten to the power minus six coulomb, right. तो ये थोड़ा सा नॉलेज में होना चाहिए। तो Q1 and Q2 given है, डिस्टेंस आपको फाइंड करनी है एंड इसके साथ ही एक फोर्स गिवन है आपको, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। फोर्स यहाँ पे गिवन है 0.2 न्यूटन। अब चार्जेस जो हैं वो अपोजिट चार्जेस हैं, मतलब एक पॉजिटिव है, Q1 देखेंगे तो आप ये देखेंगे ये कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है, और Q2 को अगर देखेंगे तो ये कैसा है, नेगेटिव चार्ज है। तो positive and negative unlike charges हो गए, मीन्स इनके बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, तो अट्रैक्शन फोर्स लग रहा होगा। और ये अट्रैक्शन फोर्स कितना है, 0.2 न्यूटन का है। मैंने पहले ही बताया था पिछले क्वेश्चन में, अगर आपने देखा हो तो वहाँ पे मैंने बताया था force is a vector quantity, तो फोर्स अगर वेक्टर क्वांटिटी है तो इसमें हमें Q की वैल्यू साइन के साथ लेने की आवश्यकता नहीं है, जरूरत नहीं पड़ती है। Again using Coulomb's law, using Coulomb's law, We know that F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, right. हमें फाइंड क्या करना है, आर फाइंड करना है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले वैल्यू पुट कर देते हैं। फोर्स कितना दिया था, 0.2 न्यूटन का। One upon four pi epsilon naught की वैल्यू क्या होती है, nine into ten to the power nine newton metre square पर कूलम स्क्वायर होती है, ठीक है। And Q one and Q two यहाँ पे गिवन है, तो वो हम यहाँ पे पुट कर देते हैं। देखो क्यू वन और क्यू टू कितना गिवन है, zero point four and zero point minus zero point eight, तो हम zero point four and zero point eight लेंगे। यहाँ पे साइन नहीं लेंगे जैसा कि मैंने बताया था। माइक्रो कूलम है तो ten to the power minus six into ten to the power minus six, तो मैं दो बार लिख देता हूँ क्योंकि एक इसका आएगा और एक इसका, तो दो बार यहाँ पे हम लिख देंगे। And divided by R square है, तो डिस्टेंस हमें फाइंड करनी है, तो R square as it is ऐसे ही आ जाएगा। तो ये इसका फर्स्ट पार्ट हम लोग कर रहे हैं। कौन सा पार्ट कर रहे हैं, पहला पार्ट कर रहे हैं। तो आर स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करनी है, तो आर स्क्वायर इधर आ जाएगा, आर की वैल्यू फाइंड करने के लिए इधर ले आएंगे इसको, एंड बाकियों को हम सॉल्व करेंगे। आठ चौक बत्तीस, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री टू, तो nine into zero point three two into ten to the power ये हो जाएगा minus twelve and plus nine, तो ten to the power nine minus twelve, right. And zero point two है, इसको हम अपॉन में ले आएंगे जीरो पॉइंट टू। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, तो टू से इसको अगर हम कैंसिल करेंगे तो कैंसिल आउट करने पर कितना मिल जाएगा, ये हो जाएगा आपका one point six, right. One point six multiply by two zero point three two, तो वन पॉइंट सिक्स ये आ जाएगा nine into one point six into ten to the power minus three, okay, and square R square. क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, देखिएगा। तो ये जो है nine into ten zero point one point six है, तो one point six into ten to the power minus three है, तो इसका जो पॉइंट है इसको हटा लेते हैं और इस पर पॉइंट एक ऐड कर देते हैं माइनस में, तो ये हो जाएगा R square is equal to nine into sixteen लिख दिया मैंने इसको, और पॉइंट अगर हटेगा तो यहाँ पे एक पावर माइनस हो जाएगी, means ten to the power minus three and minus one, तो ये हो जाएगा R square is equal to nine into sixteen into ten to the power minus four. Okay, hope it's clear. Now R की वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, स्क्वायर रूट करेंगे nine into sixteen into ten to the power minus four. तो नाइन का स्क्वायर रूट क्या होता है थ्री, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट क्या होता है four, and ten to the power minus four है, इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो ten to the power minus two, तो तीन चौक बारह, और ten to the power minus two metre. तो आर की वैल्यू क्या आ गई निकल के, 12 सेंटीमीटर। ओके, तो एक पहला वाला जो पार्ट था उसका आंसर आपको मिल गया, ए पार्ट जो कि हमें डिस्टेंस फाइंड करनी थी, तो डिस्टेंस कितनी हो गई निकल के आ गई, 12 सेंटीमीटर की डिस्टेंस होगी, यानी कि इन दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, 12 सेंटीमीटर होगी। ठीक है, सेकंड पार्ट कह रहा था what is the force on the second sphere due to the first. तो जितना देखो क्या कहता है न्यूटन्स जो कुलम्स लॉ है, कुलम्स लॉ कहता है कि एक चार्ज दूसरे पर जितना फोर्स अप्लाई कर रहा है, दूसरा चार्ज उतना ही फोर्स पहले पर भी तो अप्लाई करेगा, क्योंकि प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, दोनों चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और डिस्टेंस चेंज नहीं हो रही है, तो इसका मतलब एक्शन रिएक्शन फोर्स, समझ गए, ये जितने फोर्स लगा रहा है ये भी उतना ही फोर्स लगाएगा। तो यहाँ पे एक्शन रिएक्शन फोर्स यहाँ पे, अ, यूज करेंगे एंड बी का आंसर यहाँ पे क्या लिखेंगे, the force of attraction, the force of attraction on the second sphere due to the first, due to the first sphere as the force between the two charges that is 0.2 Newton. The electrostatic force, the electrostatic force between two charges is interactive, interactive force, that means force on Q1 due to Q2 due to Q2 is same, same as force on Q2 due to Q1 is same, right, right. तो मैंने जैसा बताया कि फोर्सेस जो होते हैं दोनों चार्जेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, तो चार्जेस तो चेंज हो नहीं रहे, बीच की डिस्टेंस चेंज नहीं हो रही है, मींस जो फोर्स अप्लाई हो रहा है वो सेम रहेगा। तो ये electrostatic force between two charges, Obey the Newton's third law of motion और रिएक्शन रिएक्शन इसको फॉलो करता है। तो दोनों आंसर आपको क्लियर हो गए होंगे। ऑप्शन जो इसका पहला था ट्वेल्व सेंटीमीटर इसका आंसर आ गया, एंड सेकंड जो ऑप्शन था जिसका हमें बताना था फोर्स क्या होगा, तो फोर्स दोनों का सेम होगा। Hope this answered your question. तो ये आंसर आपको क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट इससे रिलेटेड है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। AVVS CLASSES को चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और लोग भी इस वीडियो solution का लाभ उठा सकें। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्वेश्चन के solution के साथ में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Bye bye, tata, take care.